अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। और ईद के लिए मैं स्पेशल आपके लिए खीर लेकर आई हूँ, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सारे सामान जो है वो सब लिखा हुआ है। दूध को बॉयल कर लिया मैं कर रही हूँ। अच्छा क्वांटिटी वगैरह सब लिखी हुई है। आप ये सिर्फ एक रेसिपी है, आप उस क्वांटिटी को फॉलो करें या ना करें, तो रेसिपी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, रेसिपी बहुत अच्छी है। अब मैं इसमें जो है चावल को मैंने भिगो के रखा था, उसको मैंने पीस लिया है और पीस के मैं इसको फिर इस दूध में डाल रही हूँ और दूध को फिर मैं चलाती रहूँगी धीरे धीरे। अच्छा जी, दूध को हम दूध को हमें उस वक्त पकाना है जब तक ये अच्छी तरीके से गाढ़ा ना हो जाए। अच्छा, दूध बॉईल करने के बाद आप उसमें ज़रूरी जो है ना वो छोटी इलायची के दाने डाल दें, उससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। और दूध को चावल डालने से पहले भी बहुत देर तक आप उसको धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ दें, तो उससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, दूध का कलर बहुत प्यारा आता है। अब देखिए दूध ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अच्छा, इसमें अब मैं डाल रही हूँ कंडेंस मिल्क, पूरा ये टिन में डालूँगी इसमें, ठीक है। मैं इसमें चीनी नहीं डाल रही हूँ, मैं कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। ये पूरा मैं इसमें डाल दूँगी। और उसके बाद ये दूध तो ऐसे अब गाढ़ा होना शुरू हो गया तो इसमें धीरे धीरे मैं चीज़ें डालना शुरू हो जाऊँगी। तो दूध आप देखिएगा बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आएगा खीर का, और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत मज़े की खीर बनती है। मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जी बस ये डाल दिया है मैंने। अब दूध भी गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब ये कच्चा नारियल जो होता है ना, उसको मैंने क्रश कर लिया अच्छी तरीके से और ये मैं दूध में डाल दूँगी। इसकी वजह से इसका फ्लेवर इतना अच्छा आता है और जब ये मुंह में घूम रहा होता है उसको हम जब चबाते हैं तो बहुत ही मज़े का लगता है और उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जी बस ये मैंने एक प्याला डाल दिया है भर के। और उसके बाद मैं जब ये गाढ़ा तकरीबन ये हो गया है, फिर मैं इसमें बादाम पिस्ता जो भी आपके पास हैं वो आप डालें, बादाम पिस्ता काजू। मैं तो खैर बादाम पिस्ता और ये सिर्फ यही डाल रही हूँ। बादाम और पिस्ते को मैंने काट के रखा था, ये मैं डाल रही हूँ। अभी मैंने बादाम डाला है एक कप और इसको मिक्स करें अच्छी तरीके से। खीर का सारा खेल ही घुमाने का है कि बस आप इसका चम्मच घुमाते रहें कि ये नीचे से लगे नहीं, और बस जब तक ये गाढ़ा हो जाए इसको पकाएं। ये पिस्ता है, इसको भी मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है, ठीक है। इसका कलर बहुत प्यारा आता है। मोटा मोटा वैसे काट के डालूँ ना, उससे बेहतर ये लगता है कि इससे ना कलर बहुत प्यारा आता है खोपरे का, और इसका कलर मिक्स होके बहुत ही प्यारा कलर बन जाता है। तो खीर जायके में भी बहुत अच्छी लगती है और देखने में भी बहुत अच्छी होती है। चलो जी, अभी तकरीबन तैयार हो गया, इसको डिश आउट कर रही हूँ और इसको फिर गार्निश करूँगी। और आप ज़रूर ही इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। कुछ ये कुछ दो चार चीज़ें ही इसमें डलती हैं और बहुत अच्छी खीर हमारी तैयार हो जाती है। देखें ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है, तकरीबन हो गया है। अब मैं इसको डिश आउट करने लगी हूँ। ये देखें, मतलब दूध को बिल्कुल पका पका के आपको आधा कर देना है। जितना आप दूध लाएँ, जैसे चार किलो ले रहे हैं तो उसको आप दो किलो के करीब करते हैं तो खीर बहुत ही मज़े की बनती है। तो ये फ़ाइनल हो गया हमारी खीर। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।